अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम Accounting में डेबिट साइड और क्रेडिट साइड समझेंगे। कारोबार में डेली बेसिस पे जो भी ट्रांजैक्शंस हो रही होती हैं उनको हम अपने पास जर्नल्स में जब रिकॉर्ड करते हैं तो हमारे पास टू साइड्स होती है, एक होती है डेबिट और दूसरी होती है क्रेडिट। डेबिट साइड वो साइड होती है जो कारोबार को फ़ायदा पहुंचाती है। It means जो भी अकाउंट डेबिट होता है वो कारोबार को फ़ायदा पहुंचाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैंने कारोबार के लिए कोई भी एसेट परचेज़ करा तो वो मैं अपने पास डेबिट साइड पे रिकॉर्ड करूँगी। जैसे कि मैंने अगर फर्नीचर लिया, मशीनरी लिया, ऑफिस इक्विपमेंट, ऑफिस सप्लाईज, ये सब कारोबार को क्या देनी है, फ़ायदा देनी है। तो ये सारी चीज़ें जब भी हम परचेज़ करते हैं कारोबार के लिए तो उसको डेबिट साइड पर रिकॉर्ड करते हैं। क्रेडिट साइड, क्रेडिट साइड वो साइड होती है जो दूसरों को फ़ायदा दे। It means कि क्रेडिट साइड पे हम जो भी अकाउंट्स रिकॉर्ड करते हैं वो कारोबार को फ़ायदा नहीं पहुंचाते, बल्कि जो बाहर के लोग हैं, कारोबार से बाहर के जो लोग हैं, आउटसाइडर्स, उन्हें फ़ायदा पहुंचाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैंने कारोबार के लिए फर्नीचर परचेज़ करा तो एंट्री में मैं पास करूँगी फर्नीचर डेबिट और कैश क्रेडिट। कैश क्रेडिट करें तो कैश किसके पास जा रहा है, जिससे मैंने चीज़ ख़रीदी है। It means cash कारोबार से जा रहा है और कैश उस बंदे के पास जा रहा है जिससे फर्नीचर परचेज़ करा है, तो ये फ़ायदा किसे दे रहा है, अदर पर्सन को। एंट्री पास करते वक्त फर्नीचर डेबिट हुआ है, डेबिट साइड पे रिकॉर्ड हुआ है, ये कारोबार में आया है तो ये कारोबार को फ़ायदा देगा। और कैश क्रेडिट हुआ है, कैश दूसरे शख्स के पास गया है तो ये दूसरे शख्स को फ़ायदा देगा। In simple words, debit side वो साइड होती है जो कारोबार को फ़ायदा पहुंचाती है और क्रेडिट साइड वो साइड होती है जो दूसरों को फ़ायदा देती है।